हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने पेपर को ORCID आईडी के साथ कैसे लिंक कर सकते हैं। ठीक है, तो सिंपली आपको करना क्या होगा, अपना पहले अकाउंट में लॉगिन करिए। ठीक है, मैं लॉगिन कर लेता हूँ। ओपन होने के बाद कुछ इस टाइप का इंटरफेस शो करेगा। ठीक है, अगर आप अपना पेपर लिंक करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए ऐड वर्क है, यहाँ पे आप उसको अपने पेपर को लिंक कर सकते हैं। कैसे करेंगे मैं शो करने वाला हूँ। अगर आप अपने Fundings को लिंक करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे ऐड Fundings है, यहाँ पे आप अपने Fundings को लिंक कर सकते हैं। इसी वे में अगर आप किसी ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर हैं तो यहाँ पे आप अपने मेंबर या अपने सर्विस को लिंक कर सकते हैं। जैसे मैंने लिंक किया होगा, आपने देख रहे होंगे cryptography research society of India, तो इसको मैंने लिंक कर रखा है। तो इसी में आप अपना यहाँ पर कर सकते हैं। तो क्या क्या ऑप्शन शो करता है मैं वो भी आपको शो कर दे रहा हूँ। फॉर एग्जाम्पल अगर आप लिंक करना चाह रहे हैं तो अगर अपना मेंबरशिप या अपना सर्विस जो भी वो लिंक करना चाह रहे हैं तो यहाँ पे करेंगे और वर्क के लिए मैं शो कर रहा हूँ, इस प्लस पे क्लिक करेंगे तो मोस्ट ऑफ द researcher क्या करते हैं, अपना पेपर आर्काइव पे रखते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आर्काइव आईडी ऐड करने के लिए बोल रहा है तो आप अपना आर्काइव आईडी भी ऐड कर सकते हैं। एज्यूम करिए आपका पेपर अगर पब्लिश हो गया है और आप उसको लिंक करना चाहते हैं तो आप उसको डीओआई नंबर से लिंक कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख रहे होंगे ऐड डीओआई लिख रहा है। इसी की तरह आप यहाँ पे अपना बिबटेक्स या जो भी है मैनुअली भी ऐड कर सकते हैं अगर कोई चीज़ लिंक नहीं पा रहा है। यहाँ सर्च एंड लिंक है, इस वे में आप अपना कर सकते हैं लिंकिंग। ठीक है, अब जैसे है ना कि आप पोजीशन कहीं मान लीजिए एसोसिएट फैकल्टी हैं, Researcher हैं, यहाँ पे आप देख रहे होंगे ऐड इनवाइटेड पोजीशन या ऐड डिस्टिंक्शन इस टाइप से दे रहा है, इसको आप शॉर्टिंग भी कर सकते हैं। आप चाहे तो अपना एकेडमिक एंड एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। उसके लिए आप देख रहे होंगे ऐड क्वालिफिकेशन यहाँ पे पूछ रहा है, ऐड एजुकेशन पूछ रहा है, तो यहाँ पे आप सिंपली प्लस क्लिक करके प्लस क्लिक करके अपना जो भी डाटा है फिल कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए ऑर्गेनाइजेशन का नाम लिख सकते हैं, जो भी इंस्टीट्यूट है, सीट उसका एड्रेस यहाँ पूरा फिल कर सकते हैं, आप कौन से डिपार्टमेंट में वो फिल कर सकते हैं, आप क्या है, Researcher है, फैकल्टी है, क्या है, कब से कब तक है, इन डेट स्टार्ट डेट कौन देख सकता है, जैसे एवरीवन देख सकते हैं। आप जो डाटा यहाँ अलाउ करेंगे वही थर्ड पार्टी देख पाएगा। आप अगर इसको सिर्फ मी कर दे रहे हैं, मी के लिए इस लॉक वाला यूज करना होगा और फॉर पब्लिक के लिए आपको ये जो पब्लिक आइकन दिख रहा है ये वाला चीज़ यूज करना होगा। इस वे में आप लिंक कर सकते हैं अपना डाटा। ठीक है, और अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पे देख रहे होंगे आप display your ID on other sites, like अगर आप चाहते हैं कि जैसे एल्सेवियर में कोई पेपर पब्लिश हुआ है और वहाँ पे आपका आईडी शो हो तो आप यहाँ से के थ्रू उसको मैनेज कर सकते हैं। अगर आप अपना चाहते हैं कोई डाटा मॉडिफाई करना तो यहाँ सिंपली जैसे कंट्री है ना, मान लीजिए मैं कंट्री अपना शो करना चाहता हूँ, सिंपली कंट्री पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे कंट्री नेम पूछेगा। आप जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं इंडिया से हूँ, इंडिया मैंने सेलेक्ट कर लिया। ठीक है, इसके बाद सेव चेंज पे कर दिया। इसी वे में अगर कोई भी डाटा मॉडिफाई करना चाहते हैं बिल्कुल ही इस वे में आप अपना जो भी कीवर्ड है, जैसे कुछ कीवर्ड आप सेट करना चाहते हैं उस कीवर्ड को भी आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं जैसे कुछ कीवर्ड सेट करना चाहता हूँ क्रिप्टोग्राफी, ठीक है, क्योंकि मेरा वर्क मोस्टली क्रिप्टोग्राफी से रिलेटेड है, फिबोनाची नंबर से रिलेटेड है, तो मैं वहाँ यहाँ पे सिंपली कीवर्ड ऐड कर दूंगा। तो मैंने ऐड कर दिया क्रिप्टोग्राफी।
ठीक है, कुछ और कीवर्ड यूज करना चाहते हैं आप, जैसे मैं फिबोनाची लिखना चाहता हूँ तो फिबोनाची सिंपली लिख दूंगा। इस वे में आप जो भी कीवर्ड्स यूज करना चाहते हैं यहाँ पे आप सिंपली ऐड कर सकते हैं। ठीक है, तो क्या होगा, एक कीवर्ड आपके अकाउंट से लिंक्ड हो जाएगा। ठीक है, तो इस वे में और भी जो भी चाहें आप ए आप चाहे यूजी स्टूडेंट हो, पीजी स्टूडेंट हो, researcher हो, PhD हो, रिसर्च एसोसिएट्स हो, फैकल्टी हो, एसोसिएट प्रोफेसर हो, प्रोफेसर जो भी हो, आप सब हर किसी के लिए इसमें कैटेगरी दिया हुआ है। आप उस चीज़ को अपना मेंबरशिप, पोजीशन, डिस्टिंक्शंस, यहाँ पर सब कुछ दिया हुआ है। कोई अवार्ड मिला हुआ, Fundings, कोई प्रोजेक्ट है आपके अंदर, आपने जितने पेपर पब्लिश किए हैं उस वे में कर सकते हैं। मैं एक यहाँ पे एग्जांपल शो करता हूँ अर्काइव आईडी का। सिंपली अर्काइव आईडी पे क्लिक किया, ऐड अर्काइव। अब यहाँ पे पूछ रहा है आपका अर्काइव आईडी क्या है, तो आपको जो भी याद होगा, यहाँ पे मेरा जैसे आईडी शो कर दिया तो आपका कुछ इस वे में से आईडी शो करेगा। ठीक है, इस आईडी को मैं कॉपी कर ले रहा हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ पे सिंपली आप पुट कर दीजिए। पुट करने के बाद ये क्या करेगा, आपका जो भी वर्क आपने वहाँ पे अपलोड कर रखा है अर्काइव पे, देखिए सारा डाटा आपने आप फेच कर लिया। पब्लिकेशन है क्या, कॉन्फ्रेंस है, अब जो भी यहाँ पे अपलोड किए रहेंगे, प्री प्रिंट है, सब कुछ बाय डिफॉल्ट इसने मेंशन कर दिया। आइडेंटिफायर वैल्यू जो भी है, आपको कुछ भी मैनुअली इंटर करने की जरूरत नहीं है। <clears throat> ठीक है, अगर कोई साइटेशन होगा तो वो भी ये काउंट कर लेगा। और यहाँ पे आप सिंपली क्या करेंगे, ऐड टू लिस्ट। इस वे में आप ऐड कर सकते हैं अपने पेपर को, और भी आप करना चाहें और भी कर सकते हैं। और सिंपली आपको ऐड करने के लिए क्या करना होगा, जस्ट आपको जो कोड है उस पेपर का वो इंटर करके रिट्रीव कर देना होगा। ये वहाँ से अपना सारा डाटा फेच कर लेगा, जो भी पेपर अपलोडेड है, जो भी आपने डिटेल्स फिल किया था। जब ये देखिए कब का पेपर पब्लिश है, सब कुछ डेट यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया और इसके बाद ऐड टू लिस्ट कर दिया हमने। इसके बाद ये क्या किया, उस पेपर को यहाँ पे लिस्टेड कर दिया। इस में आप अपने पेपर को लिस्ट कर सकते हैं। ठीक है, दोनों प्री प्रिंट है। अब इसके बाद अगर साइन आउट करने के लिए सिंपली यहाँ पे आप जाएंगे अपने नेम पे, नेम पे जाने के बाद यहाँ पे साइन आउट का ऑप्शन होगा, यहाँ से आप साइन आउट करके बाहर आ जाएंगे। ठीक है, तो आई थिंक ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा कि ORCID ID में कैसे पेपर या Fundings या प्रोजेक्ट जो भी आपका एजुकेशनल डिटेल्स कैसे अपडेट करें या किस वे में लिंक करें। ठीक है, अगर ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा या हेल्पफुल रहा तो आप इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.